चलिए बनाते हैं आज ये बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी ब्रेड Potato Roll, वो भी बिना ब्रेड के। जी हाँ, आज ये जो मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ ना, ये बहुत ही यम्मी और टेस्टी रेसिपी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको यकीन नहीं होगा कि बिना ब्रेड के भी आप ये बहुत ही टेस्टी Potato Roll बना सकते हैं। ये खाने में भी टेस्टी हैं और साथ ही में हेल्दी भी हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ पे हमें उबले हुए आलू लेने हैं और इनको अच्छे से ठंडा करके मैश कर लेना है। आप चाहें तो हाथों से मैश कर ले या आप इन्हें कद्दूकस भी कर सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई प्याज, साथ ही में इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च और बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। तो हरी मिर्च आप इसमें ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। बाकी आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च आप स्किप कर सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा गरम मसाला, या आप मैगी मसाला भी इसमें डाल सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। इसी के साथ नमक डालेंगे और काला नमक भी इसमें ज़रूर ऐड करेंगे, इसलिए नमक हिसाब से ही डालें। तो दोनों नमक हम इसमें डाल देंगे, प्लेन नमक और काला नमक। अब बस हाथों से ना सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़े बहुत जो साबुत आलू हैं उन्हें भी मैश कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से सारे इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसके छोटे-छोटे इस तरीके से ना रोल, रोल से बना देंगे। ऐसे पटैटो को ऐसे लेंगे हाथ में और ऐसे छोटे-छोटे रोल बनाएँगे। इससे क्या है, आपको बनाने में थोड़ी सी आसानी होगी। तो पहले सारे इसी तरीके से ना छोटे-छोटे से रोल बना के हम रेडी कर लेंगे। तो ध्यान रखें ज़्यादा बड़े साइज़ के ना बनाएँ, थोड़े छोटे-छोटे ही बनाएँ। और अब चलिए गैस की साइड चलते हैं। अब पैन में हम डालेंगे पानी। तो ये मैंने दो कटोरी यहाँ पे पानी लिया है। तो किसी भी कटोरी से, कप से या ग्लास से आप नाप के पानी लें। तो यहाँ पे गैस की फ्लेम को ना आपको हाई पे रखना है। तो ये दो कटोरी मैंने इसमें ये पानी डाल दिया है। इससे क्या है, हाई फ्लेम पे जल्दी से ये उबल जाएगा। अब इसमें भी हम थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। ध्यान रखिए स्टफिंग में भी नमक था। और थोड़ी सी हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, थोड़ी सी हल्दी पाउडर डालेंगे। इससे दिखने में और खाने में दोनों में ही टेस्ट आएगा। साथ ही में एक चम्मच के करीब हम इसमें तेल डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे और हाई फ्लेम पे ना इसमें एक उबाल आने देंगे। हाई फ्लेम पे बहुत जल्दी इसमें एक उबाल आ जाएगा और जैसे ही आप देखेंगे इसमें अच्छा सा उबाल आ गया है। गैस की फ्लेम को मीडियम पे कर देंगे और अब इसमें हम डालेंगे एक कटोरी सूजी। तो जितनी आपको सूजी लेनी है उसका डबल पानी लेना है, इसलिए कोई भी कटोरी, कप या ग्लास जो भी आप ले रहे हैं उससे नाप के आप सूजी लें। तो ये मेज़रमेंट आपको ध्यान रखना है, एक कटोरी सूजी, दो कटोरी पानी। अब सारी चीज़ों को ना अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जल्दी जल्दी इसको चलाएँगे। ध्यान रखें इसमें गांठें ना पड़ें। तो इस तरीके से इसे अच्छे से हम मिक्स कर देंगे।
और जैसे जैसे ये मिक्स होता जाएगा, आप देखेंगे मिक्सचर थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। अच्छे से पकने के बाद इससे ज़्यादा हम इसको और ज़्यादा गाढ़ा नहीं करेंगे। गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ना किसी भी बड़ी सी प्लेट में निकाल देंगे जिससे ये जल्दी से ठंडा हो जाए। बस आपको यहाँ पे एक बात का ध्यान रखना है, ये मिक्सचर बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं होना चाहिए। बस इतना ठंडा होना चाहिए कि आप इसे छू सकें। अभी ये काफ़ी गर्म है तो इसको थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। जैसे आप देखेंगे ये हल्का गर्म हो गया है, छूने लायक हो गया है, आप इसमें से रोल बना सकते हैं। तब हम क्या करेंगे, यहाँ पे ना थोड़ा सा हम एक कटोरी में पानी ले लेंगे। पानी के सहारे से हम इसको बनाएँगे, इससे बहुत ही ईजीली ये बन जाएगा। तो आपको बस पानी हाथों पे लगाना है, दोनों हाथों पे हल्का सा, और इसमें से थोड़ा सा मिक्सचर लेंगे और उसको हथेली पे ही ना थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे। इससे आपको इसे बेलने की भी ज़रूरत नहीं है, बस इस तरीके से आप इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे और जो रोल हमने Potato Roll बना के रेडी किए हैं वो हम इसके बीच में रखेंगे। और साइड से इस तरीके से इसको उठाएँगे, सूजी के मिक्सचर को इसे अच्छे से कवर कर लेंगे। तो हम इसे बिल्कुल वैसे ही शेप देंगे जैसे ब्रेड Potato Roll की हम इसे शेप देते हैं। बीच बीच में हल्का सा पानी लगा लें, इससे क्या है बनाने में आपको बहुत ही आसानी होगी। तो इस तरीके से हम इसको बना लेंगे। अगर आपको लगता है कि सूजी का मिक्सचर थोड़ा सा मतलब टाइट हो गया है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डाल के ना इसको सॉफ्ट भी कर सकते हैं, लेकिन हल्के गरम गरम में बनाएँगे तो बहुत ही ईजीली बन के रेडी हो जाएगा। अब चलिए फटाफट से इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तो उसके लिए पहले तेल को आप अच्छे से गर्म कर लें और गैस की फ्लेम को फिर मीडियम कर दें। अब एक एक करके सारे रोल हम इसमें डालेंगे। ध्यान रखें, तेल में डालने के बाद तुरंत ही हम इसको नहीं पलटेंगे, थोड़ी देर के बाद पलटना शुरू करेंगे, क्योंकि अगर आप इसे तुरंत पलटने की कोशिश करेंगे ना तो जो हमने इसके ऊपर सूजी की अच्छी सी लेयर सी बनाई है वो हट जाएगी। इसलिए जैसे आप देखेंगे एक साइड से हल्के से फ्राई हो गए हैं, फिर हम इन्हें पलटना शुरू करेंगे और इसे अच्छा कलर होने तक हम फ्राई करेंगे, जिससे कि इस पर अच्छा सा कलर आ जाए और ये क्रिस्पी हो जाए। हल्दी और लाल मिर्च की वजह से ना इसका कलर बहुत ही अच्छा आएगा और ये आप देख सकते हैं धीरे धीरे अच्छे से फ्राई हो गए हैं। और यकीन मानिए आप इसे एक बार बना के ज़रूर खाइए। आप जिसे भी बना के खिलाएंगे ना, कोई नहीं कह सकता कि ये आपने बिना ब्रेड के बनाया है। तो इस तरीके से बिना ब्रेड के भी आप बच्चों को या पार्टी के लिए बहुत ही यम्मी स्नैक्स बना सकते हैं, हेल्दी के साथ साथ टेस्टी भी होगा। बस अब इसे गर्मा गर्म सर्व करें टमाटो केचप के साथ या हरे धनिए की चटनी के साथ। तो आज की मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस रेसिपी को ना एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ट्राई करने के बाद भी मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और जल्दी से Rita's Tadka के चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जल्दी ही मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।